दोस्तों, देश और बिहार की गरीबी को लेकर एक रिपोर्ट आई है। इस खबर पर आपकी क्या प्रतिक्रिया होगी ये तो हम नहीं जानते, पर हम आपको वो रिपोर्ट बताने जा रहे हैं। दोस्तों, इस रिपोर्ट में बिहार की गरीबी कम हुई है और ऐसा इस रिपोर्ट में बताया गया है। तो चलिए सबसे पहले हम आपको इस पूरी रिपोर्ट की जानकारी देते हैं। जी हाँ दोस्तों, Niti ayog के मुताबिक देश भर में गरीबों की संख्या में कमी आई है। पिछले नौ वर्षों में चौबीस दशमलव आठ दो करोड़ लोग कई तरह की गरीबी से बाहर आए हैं, जिसमें सबसे अधिक संख्या उत्तर प्रदेश, बिहार और मध्य प्रदेश में गरीबों की संख्या कम हुई है। जी हाँ, बिहार में तीन दशमलव सात सात करोड़ लोग गरीबी से बाहर आए हैं, ऐसा Niti ayog द्वारा जारी किए गए रिपोर्ट के अनुसार बताया जा रहा है। दरअसल दो हज़ार पाँच से दो हज़ार छह और दो हज़ार उन्नीस से दो हज़ार इक्कीस के बीच बिहार में चौवालीस दशमलव पाँच प्रतिशत आबादी बहुआयामी गरीबी से बाहर निकली है। दरअसल Niti ayog राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी, स्वास्थ्य, शिक्षा और जीवन स्तर के मोर्चे पर स्थिति को मापती है, जिसमें पोषण, बाल और किशोर मृत्यु दर, मातृत्व स्वास्थ्य, स्कूली शिक्षा के साल, स्कूल में उपस्थिति, खाना पकाने का ईंधन, स्वच्छता, पीने का पानी, बिजली, घर, संपत्ति और बैंक अकाउंट शामिल हैं। सोमवार को Niti ayog जो आंकड़े जारी की हैं उसके मुताबिक देश में बहुआयामी गरीबी दो हज़ार तेरह से दो हज़ार चौदह में उनतीस दशमलव एक सात प्रतिशत थी, जो कि दो हज़ार बाईस से तेईस में घटकर ग्यारह दशमलव दो आठ प्रतिशत ही रह गई है। इसके साथ ही इस अवधि के दौरान चौबीस दशमलव आठ दो करोड़ लोग गरीबी से बाहर आए हैं। रिपोर्ट के मुताबिक सबसे ज्यादा उत्तर प्रदेश में पाँच दशमलव नौ चार करोड़ लोग गरीबी से बाहर आए हैं। वहीं बिहार में तीन दशमलव सात सात करोड़ लोग और मध्य प्रदेश में दो दशमलव तीन शून्य करोड़ लोग गरीबी से बाहर आए हैं। बहुआयामी गरीबी सूचकांक के सभी बारह संकेतकों में उल्लेखनीय सुधार देखने को मिला है। Niti ayog के मुताबिक पिछले लगभग दो दशकों में लोगों के जीवन की गुणवत्ता में काफी सुधार हुआ है, तो गरीबी का स्तर तेजी से घटकर ग्यारह दशमलव दो आठ फीसदी पर आ गया है। संभावना जताई गई है कि दो हज़ार चौबीस के अंत तक भारत इस मोर्चे पर एक अंक के आंकड़े में पहुंच जाएगा। अब बिहार कितना गरीबी से बाहर निकला है ये आपसे बेहतर तो कोई बता नहीं सकता।